हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सब, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने ही चैनल Study Buddy में। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं current affairs on Sports. तो स्पोर्ट्स पर जितने भी current affairs हैं उन सब के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। वो current affairs चाहे क्रिकेट से रिलेटेड हो, चाहे फुटबॉल से रिलेटेड हो, चाहे वॉलीबॉल से हो, चाहे हॉकी से हो, सब कुछ लेकर हाजिर हूँ इस वीडियो में। एक सिंगल वीडियो में सब कुछ सारे के सारे क्वेश्चन का सोल्यूशन लेकर हाजिर हूँ। तो ये सबसे पहले बात कर लेते हैं कि स्पोर्ट्स मतलब क्रिकेट का कौन कौन से स्पोर्ट्स को हम रखें हैं यहाँ पर। तो देखो, जो क्रिकेट में पहले क्रिकेट से रिलेटेड कितने ट्रॉफी होते हैं इंडिया में, तो आपका सबसे पहला नाम आता है रणजी ट्रॉफी। तो रणजी ट्रॉफी एक वन एक आपका टेस्ट है जो कि फोर डे फोर डे का खेला जाता है। फिर उसके बाद आपका ईरानी ट्रॉफी होता है। तो ईरानी ट्रॉफी क्या होता है, आपके जो रणजी का विनर होता है, जो रणजी का विनर होता है और rest of India rest of India cricket के नाम से एक टीम है जो कि रणजी में जितने भी अच्छे खिलाड़ी होते हैं, रणजी में जितने भी अच्छे मतलब परफॉर्मेंस होते हैं, उनसे एक टीम बनता है, उन दोनों के बीच में होता है, तो उसे हम ईरानी ट्रॉफी के नाम से जानते हैं। ये फाइव डे का होता है, ये फाइव डे का होता है, ठीक है। फिर उसके बाद आपका दुलीप ट्रॉफी, दुलीप ट्रॉफी भी एक आपका फोर डे का वो आपका टेस्ट मैच है, फोर डे का टेस्ट मैच खेला जाता है क्रिकेट से रिलेटेड, ये सभी के सभी क्रिकेट से रिलेटेड है। और इसके बाद आपका Vijay Hazare आता है, तो Vijay Hazare आपका फिफ्टी फिफ्टी है, पचास पचास ओवर का गेम होता है। फिर उसके बाद आपका है देवधर ट्रॉफी, तो देवधर ट्रॉफी भी आपका फिफ्टी फिफ्टी है, पचास पचास ओवर का मैच होता है। फिर उसके बाद आता है Syed Mushtak Ali trophy जो कि आपका ट्वेंटी टी ट्वेंटी है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट है। और फिर उसके बाद IPL के बारे में तो आप सभी जानते हैं, ये ट्वेंटी ट्वेंटी है, ठीक है। इतने हमारे पास डोमेस्टिक जो डोमेस्टिक खेले जाते हैं स्पोर्ट्स, मतलब क्रिकेट से रिलेटेड, जो जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार दुलीप ट्रॉफी का नाम आया कि दुलीप ट्रॉफी किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, दुलीप ट्रॉफी किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। फिर एक बार आ गया था देवधर ट्रॉफी किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, क्योंकि देखो रणजी सबको पता है, रणजी ऑलमोस्ट अगर जो क्रिकेट का हल्का फुल्का भी नॉलेज रखता होगा तो उसे रणजी पता होगा, ठीक है, Vijay Hazare पता होगा, Syed Mushtak Ali trophy पता होगा। लेकिन जो दुलीप ट्रॉफी है, ईरानी ट्रॉफी है, देवधर ट्रॉफी, ये बहुत कम लोग जानते हैं, इसके बारे में बहुत कम लोगों को ही पता है, क्योंकि जो स्पोर्ट्स जो क्रिकेट देखते नहीं उन्हें क्या मालूम होगा। तो ये सब आपके जो इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स है, ठीक है। अब आइए पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो देखिए, क्योंकि IPL 2024 अभी चल रहा है, अभी रन कर रहा है, तो इससे क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत कम है। हाँ, उससे ये क्वेश्चन आ सकता है कि इस साल का सबसे महंगा खिलाड़ी कौन गया इस साल का। जैसे आपको पता है कि मिचेल स्टार्क सबसे महंगे खिलाड़ी चौबीस दशमलव चार चौबीस दशमलव पाँच करोड़ में शायद बिके हैं, और उसके बाद पैट कमिंस हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें 2023 की, इसमें बात करेंगे 2023 की बात करने वाले हैं। हाँ, तो कह रहा है कि who were the winner of the most recent IPL season played in 2023, मतलब 2023 में जो IPL खेला गया उसका विनर कौन है, तो उसका विनर था चेन्नई सुपर किंग्स।
और इसी के साथ उन्होंने टोटल अपने पास पांच ट्रॉफी अपने नाम किया, पांच ट्रॉफी IPL की पांच ट्रॉफी किसके पास है? चेन्नई सुपर किंग्स। और साथ ही साथ मुंबई इंडियन के पास भी पांच ट्रॉफी है। मुंबई इंडियन के पास भी कितनी ट्रॉफी है? टोटल पांच ट्रॉफी मुंबई इंडियंस के पास है। और दो ट्रॉफी केकेआर के पास है, दो ट्रॉफी आपके केकेआर के पास है। और फिर उसके बाद आपका एक ट्रॉफी है राजस्थान रॉयल, जो कि ओपनिंग जो IPL होता है, opening Rajasthan Royal opening IPL होता है 2008 में। तो 2008 में सबसे पहला जो ट्रॉफी जीतने वाली कोई टीम IPL की तो राजस्थान रॉयल है। इसके बाद आपका सनराइज हैदराबाद। अच्छा, गुजरात टाइटन की भी बात कर लेते हैं। तो गुजरात टाइटन के पास भी एक ट्रॉफी है। इसने अपने पहले ही मतलब पहले ही एडिशन में क्या किया, ट्रॉफी को लिफ्ट किया है। तो गुजरात टाइटन टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में 2022 में गुजरात टाइटन ने आ, उठाया था ट्रॉफी। और फिर एक बार मुझे याद आ रहा है ऐसा सनराइज़र हैदराबाद है, सनराइज़र हैदराबाद एक बार और डेक्कन चार्जर एक बार। डेक्कन चार्जर जो उठाया था ट्रॉफी two thousand twenty, sorry, two thousand, two thousand nine में उठाया था कि राजस्थान रॉयल के बाद उठाया था। और जो सनराइज़र हैदराबाद है, जिसे हम एस आर एच के नाम से जानते हैं, एस आर एच के नाम से जानते हैं, एस आर एच, ठीक है। सनराइजर्स हैदराबाद ने एक बार लिफ्ट किया है। तो अभी तक इतने ही मतलब इतने टोटल टाई मतलब ट्रॉफी हो चुकी है। तो पाँच इसका, पाँच इसका, दस यहाँ से ऐड भी कर सकते हो, दस यहाँ हो गया। आ, फिर उसके बाद इसमें तीन लगा लो, पंद्रह हो जाएगा, मतलब पंद्रह हो गया और प्लस एक सोलह। अभी तक सोलह एडिशन हो गया है, सोलह एडिशन हो गया है। अभी जो रिसेंट में एडिशन चला है वो सत्रहवां एडिशन है। रिसेंट में जो एडिशन चल रहा है वो सत्रहवां एडिशन है। तो इसका पहले का आंसर हो जाएगा चेन्नई सुपर किंग्स। अब आइए सेकंड क्वेश्चन चलते हैं। हु वाज द, अच्छा यहाँ पर पहले से आंसर ठीक है, who was the runner up of IPL 2023। तो आ, किसको हरा के बनी थी? तो गुजरात टाइटन, गुजरात टाइटन को हराकर चेन्नई सुपर किंग्स ने ट्रॉफी उठाया था। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं, which edition in Indian Premier League IPL 2023। तो ये सोलहवां एडिशन है, ठीक है। कौन सा एडिशन है? सोलहवां एडिशन। आई नेक्स्ट बात कर लेते हैं, who was the most expensive player in IPL 2023। तो IPL 2023 का जो मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर है वो आपका सैम करन, सैम करन, और जिसे अट्ठारह पं, पं, किसने खरीदा, हाँ पंजाब ने खरीदा था 18.5 करोड़ में, 18.5 करोड़ में खरीदा था। और सेकेंड नंबर पर था कैमरन ग्रीन थे, कैमरन ग्रीन 17.5 में थे। और जैसा कि 2024 का मैं बता चुका हूं कि 2024 में जो मिचेल स्टार्क है वो सबसे महंगे बिके, जो जिसे केकेआर ने खरीदा है। एंड नेक्स्ट चलते उसका उनका भी क्वेश्चन आएगा इसमें, who score the first century of IPL 2023। तो IPL 2023 में किसने पहला सेंचुरी मारा था? हैरी ब्रुक ने, हैरी ब्रुक ने पहला सेंचुरी मारा था। अब आपको कमेंट करके बताना है कि 2024 में किसने पहला सेंचुरी मारा है, 2024 में किसने पहला सेंचुरी मारा है, ये आपको कमेंट करके बताना है। एंड नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ऑरेंज कैप पर्पल कैप से बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। Who won the orange cup, तो ऑरेंज कप किसने जीता था? तो ये जो ऑरेंज कप होता है क्या है, जो सबसे ज़्यादा रन बनाता है, जो सबसे ज़्यादा रन बनाता है उसे ऑरेंज कप दिया जाता है, उसे ऑरेंज कप दिया जाता है, जो कि शुभमन गिल के पास था, जो कि शुभमन गिल के पास था।
शुभमन गिल ने टोटल सेवेंटीन इवनिंग में मतलब सत्रह मैच खेला था, सत्रह मैच में इस, इन्होंने आठ सौ नब्बे रन बनाया था, आठ सौ नब्बे रन बनाया था। और जो इनका हाईएस्ट स्कोर था one twenty nine highest score था, वन ट्वेंटी नाइन हाईएस्ट स्कोर था, जिसमें आ, फोर, फोर इनके फिफ्टी शामिल थे और थ्री हंड्रेड शामिल थे। मतलब तीन बार इन्होंने शतक मारा था, तीन बार शतक मारा था और पाँच अर्धशतक मारा था, पाँच अर्धशतक लगाया था। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं who won the purple cap. अब इसमें पर्पल कैप किसने जीता था? तो पर्पल कैप की अगर बात करें तो गुजरात टाइटन के मोहम्मद शमी। देखिए दोनों पर्पल कैप और ऑरेंज कैप दोनों को दोनों गुजरात टाइटन के आ, खाते में गया था, दोनों को दोनों गुजरात टाइटन के खाते में गया था। और मोहम्मद शमी ने टोटल सत्रह मैच खेला था, सत्रह मैच में अट्ठाईस विकेट लिए थे, सत्रह मैच में अट्ठाईस विकेट लिए थे। जो इनका बेस्ट फिगर रहा वो ग्यारह रन देकर चार विकेट, ग्यारह रन देकर चार विकेट सबसे बेस्ट फिगर इनका था। और जो इनका इकोनॉमी था वो एट पॉइंट जीरो थ्री का इकोनॉमिक्स था, तो इकोनॉमी था। तो इकोनॉमी रेट से इसको लेना देना है नहीं, बस आप इतना याद रखें कि जो मोस्ट पर्पल कैप किसने जीता था, तो, तो मोहम्मद शमी। एंड नेक्स्ट बात करें who was the sponsor of Tata IPL. ये एक अच्छा क्वेश्चन है, इससे पहले वीवो था, ठीक है, इससे पहले वीवो था। और जो टाटा IPL का जो स्पॉन्सरशिप था ये टाटा ग्रुप को दिया गया two thousand twenty one twenty two, two thousand twenty one twenty two में, एक मिनट एक मिनट सॉरी सॉरी ट्वेंटी टू से ट्वेंटी थ्री तक, ट्वेंटी टू से ट्वेंटी थ्री तक दो साल तक। और टोटल 670 करोड़ रुपए देके इन्होंने अपना ये जो टाइटल है अपने नाम किया था, स्पॉन्सरशिप का जो टाइटल है, क्योंकि जो, जो आता है टाटा IPL, पहले क्या आता था वीवो IPL, अब टाटा IPL आता है। तो ये जो टाइटल देने का उन्होंने 670 करोड़ रुपए दिया था दो सालों का। फिर उसके बाद उन्हें जब देखे कि इसको ऐसा करने से इनका बहुत ज़्यादा एडवर्टीजमेंट हो रहा था, तो इन्होंने 2024 जो अभी करंट एडिशन चल रहा है और 2024 से लेकर 28 तक अपने नाम करवा लिया है। अपने नाम करवाने के लिए इन्होंने पच्चीस सौ करोड़ रुपए दिया है, पच्चीस सौ करोड़, सोचिए पच्चीस सौ करोड़ सिर्फ अपना स्पॉन्सरशिप के लिए, स्पॉन्सरशिप के लिए पच्चीस सौ करोड़ रुपए इन्होंने टाटा को मतलब IPL को दिया है, IPL फ्रेंचाइजी को दिया हुआ है। तो अभी तक दो हज़ार अट्ठाईस तक, दो हज़ार अट्ठाईस तक कौन रहेगा स्पॉन्सरशिप, यहाँ पर टाटा, टाटा ग्रुप ही रहने वाली है। आइए who on the who won the most valuable player award, तो मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर अवार्ड जो है शुभमन गिल को ही दिया गया था, शुभमन गिल को ही दिया गया था। और साथ ही साथ अगर हम बात करें man of the match, final match में मैन ऑफ द मैच किसे दिया गया था, तो डेविन कॉनवे, डेविन कॉनवे को दिया गया था, डेविन कॉनवे को दिया गया था मैन ऑफ द मैच का अवार्ड दिया गया था। और man of the series Shubman Gill के नाम था। आइए इसमें कह रहा है कि who is the current president of BCCI, तो करंट प्रेसिडेंट ऑफ बीसीसीआई कौन है, तो देखो जो सौरभ गांगुली है ये प्रीवियस ईयर थे, ठीक है, ये इससे पहले वाले थे। जो करंट में है वो रोजर बिन्नी है, रोजर बिन्नी जो करंट बीसी करंट मतलब ये हैं प्रेसिडेंट है बीसीसीआई के। आइए नेक्स्ट चलते हैं, how much is the winner of final awarded, ठीक है, मतलब कितना मनी दिया जाता है, जो फाइनल जीतता है उसे कितना दिया जाता है, तो जो फाइनल जो फाइनल विनर है उसे बीस करोड़ रुपए दिया जाता है। और फिर सवाल आता है कि जो रनर अप है उसे कितना दिया जाता था, उसे तेरह करोड़।
तेरह करोड़ जो रनर अप होता है उसे दिया जाता है और बीस करोड़ रुपये जो फाइनल विनर होता है उनको मिलता है, उस टीम को मिलता है। फिर है कि where was the final match of IPL 2023 held, मतलब कहाँ पर खेला गया था। जाहिर सी बात है IPL है और इसमें बहुत ज़्यादा रिवेन्यू होता है, बहुत ज़्यादा रिवेन्यू होता है, तो सबसे बड़े स्टेडियम में खेला जाता है। तो सबसे बड़ा जो स्टेडियम आपका है वो आपका नरेंद्र मोदी स्टेडियम, सबसे बड़ा स्टेडियम, ठीक है। अगर हम बात करें इंडिया का सबसे बड़ा स्टेडियम नरेंद्र मोदी स्टेडियम है, तो यही खेला गया था। आई नेक्स्ट बात करते हैं when is the Indian Premier League 2024 schedule to begin, मतलब कब स्टार्ट होगा, कब स्टार्ट होगा, ठीक है, कितनी तारीख को रखा गया है। तो देखो 22 मार्च से स्टार्ट है, 22 मार्च 2024, 22 मार्च 2024 से स्टार्ट है। ये क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि ये करंट में है, ठीक है। और फिर उसके बाद बात करें how many team will participate in IPL 2024, तो देखिए इसमें टोटल 10 टीमें हैं, 10 टीमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। और फिर ये हो सकता है कि पहला मैच किन के बीच में खेला गया, who will be the play opening match of IPL 2024। देखिए ये याद रखिएगा कि अभी तक जितने भी IPL हुए हैं, जितने भी IPL हुए, सबका जो पहला मैच है चेन्नई सुपर किंग्स के साथ हुआ है, सबका मैच चेन्नई सुपर किंग्स के साथ हुआ है। बाकी सेकेंड टीम हो किसी को भी ले लेते हैं, तो देखिए पहले चेन्नई सुपर किंग्स किसी में है, तो सिर्फ आपको एक में दिख रहा है तो उसी को टिक कर लीजिए। हालांकि इस बार रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु और चेन्नई सुपर किंग्स में हुआ था, लेकिन अगर आप ऐसे भी देख लीजिएगा कि चाहे जिसका भी पूछ ले, 2023 का पूछ ले, 2022 का पूछ ले, 2021 का पूछ ले, किसी का भी पूछ ले, तो आपको चेन्नई सुपर किंग्स वाले पर ही टिक करना है, क्योंकि पहला मैच चेन्नई सुपर किंग्स के साथ ही खेला जाता है। क्योंकि जो महेंद्र सिंह धोनी के बहुत ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग है, बहुत ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग है। अगर स्टार्ट करते हैं ना, स्टार्ट अगर अच्छा हुआ तो एंड भी अच्छा ही होता है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस को बुलाने के लिए स्टेडियम तक चेन्नई सुपर किंग्स के साथ मैच रखा जाता है। आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं आपका who was the most expensive player of IPL 2024। जैसा कि आपको पहले ही बता दिया था कि मिचेल स्टार्क, मिचेल स्टार्क सबसे मतलब महंगे खिलाड़ी थे, जिन्हें चौबीस दशमलव सात पाँच, चौबीस दशमलव सात पाँच करोड़ में खरीदा गया था के के आर के द्वारा, करोड़ में खरीदा गया था के के आर के द्वारा। अब इस सेकेंड नंबर पर थे पैट कमिंग थे, जो सेकेंड नंबर पर थे पैट, पैट कमिंग थे, जिनका प्राइस था बीस करोड़ पचास लाख रुपए था, बीस करोड़ पचास लाख रुपए था। फिर इसके बाद थर्ड नंबर पर आपका डेरियन मिचेल थे, फोर्टीन करोड़, चौदह करोड़ में इन्हें खरीदा गया था सी एस के के द्वारा, चेन्नई सुपर किंग्स के द्वारा खरीदा गया था। और पैट कमिंग खरीदा गया था एस आर एच के द्वारा, राजस्थान सनराइजर्स हैदराबाद के द्वारा। अगर हम इंडियन में बात करें, इंडियन में जो ऑक्शन में सबसे महंगे बिके वो हर्षल पटेल बिके हैं इलेवन पॉइंट सेवन फाइव करोड़ में, हर्षल पटेल, हर्षल पटेल। और सेकेंड नंबर पर, सेकेंड नंबर पर समीर रिजवी, सेकेंड नंबर पर समीर रिजवी जिन्हें 8.40 करोड़ में खरीदा, मतलब आठ करोड़ चालीस लाख रुपए में समीर रिजवी को खरीदा गया था, जो कि आपके यूपी के मेरठ के प्लेयर हैं, मतलब यूपी के मेरठ के निवासी हैं समीर रिजवी को।
ठीक है, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। क्या पता कि इंडियन पूछ ले। देखिए हालांकि इससे महंगे महंगे जो विराट, विराट कोहली हो गए, आ, क्या नाम है, आ, रोहित शर्मा हो गए, इनसे महंगे गए होंगे, लेकिन वो ऑक्शन में नहीं आए थे। ठीक है, उन्हें क्या करता है, टीम कोई पॉलिसी होती है उसी के थ्रू वो रिटेन कर लेते हैं। रिटेन करने की क्या पॉलिसी क्या नहीं, वो वही लोग बेहतर जान सकते हैं। लेकिन जो ऑक्शन में आए थे, ऑक्शन में सबसे महंगा जो बिके थे इंडियन कोई हर्षल पटेल बिके थे, उसके बाद समीर रिजवी थे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर लेते हैं। आपका आ गया टू जो फिफ्टी फिफ्टी अभी रिसेंट में फिफ्टी फिफ्टी मैच हुआ था और उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ गया। तो the first edition of the ICC cricket world cup was held in which year. तो किस साल खेला गया था, किस साल खेला गया था? जो पहला आईसीसी टूर्नामेंट था, पहला आईसीसी टूर्नामेंट खेला गया था उन्नीस सौ पचहत्तर में। उन्नीस सौ पचहत्तर में सबसे पहला मैच खेला गया था और जिसका विनर कौन विनर था उस जो आई उस वर्ल्ड कप में कौन विनर था? West Indies. West Indies West Indies ने पहली बार जो लिफ्ट किया था ट्रॉफी को, सबसे पहले वेस्ट इंडीज़ ने लिफ्ट किया था। और जो सबसे ज़्यादा बार जो ट्रॉफी को उठाई है सिक्स टाइम, सिक्स टाइम जो उठाई है, सिक्स टाइम, सबको पता होगा कि जब सिक्स टाइम की बात आएगी तो ऑस्ट्रेलिया हो जाएगी। ऑस्ट्रेलिया सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा बार ट्रॉफी को लिफ्ट किया ऑस्ट्रेलिया। फिर सेकेंड नंबर पर आपका आता है वेस्ट इंडीज़। अगर हम बात करें सेकेंड नंबर पर वेस्ट इंडीज़ आता है। और चलिए इस, इसी जगह है West Indies and India, India साथ ही इन्होंने दो दो बार लिफ्ट किया है ट्रॉफी को। और फिर एक एक बार पाकिस्तान हो गया, पाकिस्तान, श्रीलंका, श्रीलंका और इंग्लैंड, इंग्लैंड, इन सब ने एक एक बार ट्रॉफी को उठाया। अभी तक साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड ने एक बार भी फिफ्टी फिफ्टी वर्ल्ड कप नहीं जीता है। फिफ्टी फिफ्टी वर्ल्ड कप एक बार भी नहीं जीता हुआ है। एक बार फाइनल तक गई थी साउथ अफ्रीका, लेकिन जीत नहीं पाई थी। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं who was the winner of ODI fifty fifty cricket world cup. तो देखो इसमें जो विनर था वो आपका ऑस्ट्रेलिया था और रनर अप इंडिया था, रनर अप इंडिया था। और इंडिया कंटिन्यू शायद तेरह मैच, तेरह मैच कंटिन्यू जीती थी। तेरह मैच मुझे अभी क्लियर नहीं, मतलब क्लियर नहीं, लेकिन मुझे जहाँ तक याद है तेरह मैच कंटिन्यू जीती थी। अपने जो ग्रुप स्टेज के एक भी मैच नहीं आ रही थी, ग्रुप स्टेज के सारे मैच जीती, फिर सेमीफाइनल जीती, फिर फाइनल में जाके ऑस्ट्रेलिया से हारी थी। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ। Who was the following has score the most run in the cricket world cup two thousand twenty three। तो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में सबसे ज़्यादा जो रन बनाया था वो विराट कोहली ने बनाया था, सबसे ज़्यादा रन बनाया था विराट कोहली। अगर इंडिविजुअल स्कोर की बात करेगा, सॉरी मतलब आ, एक टीम की बात करेगा कि सबसे ज़्यादा किस टीम ने बनाया था, तो साउथ अफ्रीका ने। साउथ अफ्रीका ने सबसे ज़्यादा रन स्कोर किया था एक सिंगल मैच में।
Who was the following took the most wicket in the cricket world cup 2023? तो सबसे ज़्यादा विकेट किसने लिया था uh, 2023 में? तो मोहम्मद शमी, मोहम्मद शमी। हालांकि बहुत लेट इनका एंट्री हुआ था, बहुत लेट एंट्री हुआ था, लेकिन आते ही धूम मचा दिए थे। आते ही पहले मैच में पाँच विकेट का, पाँच विकेट हॉल इन्होंने निकाला था। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं 21 की तरफ। 21 में कह रहा है कि which team made the highest score, मतलब 428 रन, 428 रन किसने बनाया था? और इन्होंने एक नया रिकॉर्ड एक सेट किया था जो कि साउथ अफ्रीका के द्वारा स्कोर किया गया था। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं which team, which team was the all out for 55, सबसे कम रन, अभी तक सबसे लोवेस्ट स्कोर है ओडीआई का, ओडीआई वर्ल्ड कप का, जो कि श्रीलंका ने, श्रीलंका का है। सबसे कम जो 55 रन पर ऑल आउट हो गई थी वो श्रीलंका का है। अब भाई नेक्स्ट बात कर लेते हैं who was the awarded the player of the series in the cricket world cup 2023। तो सबसे ज़्यादा जो रन बनाए थे विराट कोहली, उनको ये अवार्ड मिला था। सबसे ज़्यादा जो रन बनाए थे विराट कोहली, उनको ये अवार्ड मिला था। नेक्स्ट बात कर लेते हैं what was the prize money, मतलब कितना, आ, मतलब जो विनर टीम है उसे कितना दिया गया था, विनर टीम को कितना दिया गया था आईसीसी के द्वारा। तो ये चार मिलियन डॉलर, चार मिलियन चालीस लाख डॉलर, चालीस लाख डॉलर दिया गया था जो टीम विन की थी, मतलब ऑस्ट्रेलिया को चालीस लाख डॉलर दिया गया था, ठीक है, या फिर फोर मिलियन बोल दीजिए या फिर चालीस लाख डॉलर बोल दीजिए। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं when was the first edition of Khelo India youth launch, मतलब खेलो इंडिया, देखिए यहाँ से क्योंकि बहुत अभी रिसेंट में ही ये स्टार्ट हुआ था 2018 से, 2018 से स्टार्ट हुआ था ये, ठीक है। तो ये इसके आने के चांसेस काफ़ी हाई है, इस टॉपिक पर क्वेश्चन आने के चांसेस काफ़ी हाई है, इसलिए इस वाले पोर्शन को भी इसमें रखा गया था, रखा गया है। तो कह रहा है कि when was the first edition, पहला एडिशन कब खेला गया, जैसे कि मैंने डेट तो लिख दिया, अब आपको पता चल गया होगा कि 2018 में हुआ था, तो 31 जनवरी 2018 में इसका आरंभ हुआ था। अब आइए which state is the hosting the Khelo India youth between January, मतलब ये रिसेंट की बात कर रहा है, रिसेंट में जो अभी हो रहा, मतलब हो चुका अभी 2024, ये किसकी बात कर रहा है, 2024 की बात कर रहा है। तो 2024 में तमिलनाडु, तमिलनाडु ने होस्ट किया था, तमिलनाडु ने होस्ट किया था। और फिर है कि what was the Khelo India youth game previously known as, तो देखिए इससे, इसे दो हज़ार जब स्टार्ट हुआ था, जब ये स्टार्ट हुआ था 2018 में, तो इसका नाम खेलो इंडिया यू आ, क्या नाम है इसका, एक मिनट थोड़ा मैं भी देख लूँ। हाँ, खेलो इंडिया यूथ गेम नहीं था, खेलो इंडिया स्कूल गेम था। यूथ की जगह क्या था, स्कूल था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कहाँ पर है इस खेल की जगह पे स्कूल कहाँ पर है, तो खेलो इंडिया स्कूल गेम था, Khelo India school game, B is the correct option हो जाएगा। फिर 2019 में, 2019 में इसका नाम चेंज करके इसे बना दिया गया खेलो इंडिया यूथ, आ, क्या नाम है, यूथ गेम, यूथ गेम से नाम से जाना जा रहा है।
चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं 28 की तरफ। 28 में है कि what is the maximum age for the school kid to participate in the Khelo India youth game. तो देखो जो मैक्सिमम पार्टिसिपेट, कितने लोग पार्टिसिपेट मतलब कितने साल के हो सकते हैं तो आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं इसमें। देखिए इसमें दो कैटेगरी है, एक 17 ईयर अंडर 17 ईयर, एक है अंडर 19 ईयर, 19 ईयर्स, ठीक है। तो दो दो कैटेगरी है। अगर आपको ऑप्शन में 19 दिखेगा तो आप 19 टिक करोगे, अगर 19 नहीं है तो उस केस में 17 टिक करोगे। देखो यहाँ पर 15 है, 16 है, 17, 18, तो इस केस में हम क्या टिक करने वाले हैं, 17 टिक करने वाले हैं, क्योंकि इसको दो भागों में डिवाइड किया गया, अंडर 17 यूथ और अंडर 19 यूथ में डिवाइड किया गया है। तो जो हमें जो ऑप्शन दिखेगा, अगर दोनों जो एक साथ कभी नहीं देगा, दोनों एक साथ नहीं देगा, या तो 17 देगा या तो 19 देगा, जो भी गिवन रहेगा हम उस पर टिक कर देंगे। तो दोनों आपको पता होना चाहिए। एंड नेक्स्ट बात करते हैं which team won the most number of medal in the Khelo India para game 2023। तो इसमें हरियाणा सबसे, मतलब हरियाणा ने बाजी मारा था, सबसे ज़्यादा मेडल हरियाणा ने अपने नाम किया था। और इस साल का जो हुआ था, आ, अच्छा यहाँ पर भी वही आ गया कि which team won the most number of medal in the Khelo India para game 2024। तो 2024 में जो महाराष्ट्र ने बाजी मारा था, महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा टाइम खेलो इंडिया पैरा गेम का जो अवार्ड है इसने जीता हुआ है महाराष्ट्र, सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र के नाम है, देन हरियाणा का नाम है, देन हरियाणा का नाम है। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं when is the third edition of हाँ prime volleyball league schedule to begin. मतलब देखिए वॉलीबॉल से आ गया क्योंकि रिसेंट में ये हुआ है, और फिर इसके जो ब्रांड एम्बेसडर है वो ऋतिक रोशन को बनाया गया है, ऋतिक रोशन को बनाया गया है। तो जाहिर सी बात है कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसे फरवरी पंद्रह फरवरी से स्टार्ट किया गया था, पंद्रह फरवरी 2024 से स्टार्ट किया गया था। और जो इस लीग में कितने फ्रेंचाइजियों ने भाग लिया था, टोटल नाइन फ्रेंचाइजीज थी, नाइन फ्रेंचाइजीज थी। और नेक्स्ट बात कर लेते हैं question number thirty three, which team won the prime volleyball league 2024। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कालीकट हीरोज़। तो कालीकट हीरोज़ ने इसे जीता था, और जो इस किसको डिफीट किया था तो दिल्ली तूफान को डिफीट किया था, दिल्ली तूफान को डिफीट करके कालीकट चैंपियन बनी थी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं who was the appointed as the brand ambassador. जैसे पहले ही बता चुका हूँ कि इसका ब्रांड एम्बेसडर ऋतिक रोशन को बनाया गया है, ऋतिक रोशन को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं, हाँ recently which team won the forty forty two forty two Ranji trophy title. तो जो बयालीसवां टाइटल था वो कौन सी टीम, मतलब कौन सी टीम जीती है, तो मुंबई की टीम, मुंबई की टीम जीती है। इससे पहला जो इकतालीसवां था, जो इकतालीसवां था फोर्टी वन था, जा फोर्टी वन अगर पूछ लिया, हालांकि सब पूछेगा नहीं, फोर्टी फर्स्ट जो था उसको आपका एक मिनट सौराष्ट्र, हाँ सौराष्ट्र, सौराष्ट्र जीती थी।
सौराष्ट्र जीती थी, ठीक है, उसे सौराष्ट्र जीती थी। तभी सौराष्ट्र और रेस्ट ऑफ इंडिया के बीच में, रेस्ट ऑफ इंडिया के बीच में मैच हुआ था, जिसमें रेस्ट ऑफ इंडिया बाजी मारी थी ईरानी ट्रॉफी में। ईरानी ट्रॉफी किसके किसके बीच खेला गया था फाइनल? तो आपका सौराष्ट्र और रेस्ट ऑफ इंडिया के बीच में खेला गया था, तो ये आपको पता होना चाहिए। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं थर्टी सिक्स की। तो कह रहा है who won the Durand Cup two thousand twenty three title. तो देखो ये अगर हम बात करें तो वर्ल्ड का, वर्ल्ड का तीसरे नंबर का सबसे ओल्ड टूर्नामेंट है, सबसे ओल्ड। जब अंग्रेज हमारे देश पर राज करते थे तो उस टाइम से टाइटल चला रहा है, उस टाइम से जो स्पोर्ट्स चला रहा है Durand Cup, ठीक है। तो ये जो रिलेटेड किससे है, ये रिलेटेड फुटबॉल से है, तो ये भी पता होना चाहिए कि फुटबॉल से है, फुटबॉल से रिलेटेड है, ठीक है। और जो इस बार के विनर थे वो मोहन बागान थे, मोहन बागान की जो टीम है वो जीती थी, और किसको हरा के, ईस्ट बंगाल को हरा के जीती थी। ईस्ट बंगाल रनर अप थी, मोहन बागान विनर थी। तो आपको ये सब पता होना चाहिए। चलिए, और किस बार का, मतलब देखिए हर साल खेला जाता है। Which edition of the Durand Cup was was the two thousand twenty three tournament, तो ये था one twenty two, one thirty two, एक minute, one thirty two, C is the correct option इसका हो जाएगा। तो एक सौ बत्तीसवां एडिशन था, एक सौ बत्तीसवां एडिशन था, तो समझ सकते हैं कितना पुराना ये चलता आ रहा है। एंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं who won the 2023-24 Syed Mushtaq Ali trophy. और इसको याद रखिएगा क्योंकि पहली बार उन्होंने ऐसा कारनामा किया था, पहली बार जब से स्टार्ट हुआ है 2000 शायद 8 से स्टार्ट हुआ है, 2008 से हुआ है, एक बार चेक कर लीजिएगा, शायद 2008 से या फिर 2000, हाँ 2008 से शायद स्टार्ट है, सॉरी 2006 से स्टार्ट हुआ है, 2006 और 2007 से स्टार्ट हुआ है, 2006-7 से स्टार्ट हुआ है, और जो कि और उससे लेकर अब तक पहली बार जीता है वो टीम पंजाब है, पंजाब। आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं who won the Irani trophy 2023। तो देखिए ईरानी ट्रॉफी मैंने बताया था कि रेस्ट ऑफ इंडिया और जो विनर होता है आपका आ, क्या नाम है, आ, अभी कौन सा गया था सही, रणजी ट्रॉफी उनके बीच में होता है। तो क्योंकि ये 2023 में खेला गया था तो 2022 के विनर से, 2022 के विनर से और रेस्ट ऑफ इंडिया के बीच, मतलब 2023 का विनर था सौराष्ट्र, ठीक है, सौराष्ट्र था और रेस्ट ऑफ इंडिया से हुआ था, इनके बीच में हुआ था और रेस्ट ऑफ इंडिया विन की थी, रेस्ट ऑफ इंडिया इसे विन की थी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रेस्ट ऑफ इंडिया। और आपके नॉलेज के लिए बता दूं कि सबसे ज़्यादा time 31 time rest of India ने इस ट्रॉफी को जीता हुआ है और शायद 23 या 25, 23 से 25 टाइम मुंबई ने जीता हुआ है। फिर उसके बाद बाकी सब एक एक दो दो, एक एक दो दो बार सबने विन किया है। टोटल 65 के अराउंड शायद हो चुका है। अब आइए who emerge as the winner of the Vijay Hazare trophy 2023। तो इस Vijay Hazare trophy जो इस बार हुआ था उसे हरियाणा ने अपने नाम किया था, हरियाणा ने अपने नाम किया हुआ था। अब नेक्स्ट आइए who was the awarded the player of the tournament in Vijay Hazare trophy. तो जो सुमित कुमार है, सुमित कुमार उन्हें दिया गया था अवार्ड दिया गया था प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं फोर्टी टू की। तो फोर्टी टू में क्या है कि India has the secure which sport in global fair power ranking two thousand twenty four. तो सबसे पहले हम इस रैंकिंग की बात कर ले तो है कैसा जो फेयर पावर है, मतलब किसके पास सबसे तगड़ी आर्मी है, सबसे तगड़ी आर्मी किसके पास, सबसे पावरफुल आर्मी। तो सबसे जो पावरफुल आर्मी पहले नंबर पर यूएस आता है, यूएस पहले नंबर पर आता है, फर्स्ट नंबर पर आता है। देन उसके बाद आपका रसिया आता है, सेकेंड नंबर पर रसिया, रसिया आता है सेकेंड नंबर पर, और थर्ड नंबर पर चाइना आता है, चाइना थर्ड नंबर पर आता है। और इंडिया का जो है, इंडिया का पोजीशन जो है फोर्थ पोजीशन है, तो फोर्थ नंबर पर इंडिया है, फोर्थ नंबर पर इंडिया है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं British Petroleum will set up the technical centre in which city. तो किस सिटी में बनाया था? तो पुणे में। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Pune, B is the correct option इसका हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं which Indian company has the rank second in the world most valuable IT service brand. तो जो सबसे अगर पहले नंबर की बात करता, अगर हम पहले नंबर की बात करें तो एसेंचर आपकी सबसे पहले नंबर पर है, एसेंचर जो है सबसे पहले नंबर पर है, एसेंचर सबसे पहले नंबर पर है। और सेकेंड नंबर पर आपका टीसीएस है, Tata consultant service TCS India के सेकेंड नंबर पर है। और और इसके बारे में कुछ ज़्यादा, हाँ, और इसका जो मार्केट वैल्यू है, इसका जो मार्केट वैल्यू है वो फोर्टीन पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर का है, बिलियन डॉलर का है, ठीक है। ये डॉलर का सिंबल बना देते हैं, डॉलर, इतने डॉलर का है। और जो जो टीसीएस है, टीसीएस का आपका nineteen point two, nineteen point two billion dollar का है, बिलियन। देखिए कितने का डिफरेंस है, फर्स्ट और सेकंड में कितने नंबर का, जस्ट आधा का डिफरेंस है। और ये रहा कुछ करंट अफेयर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, और ऐसे इन्फॉर्मेटिव अगर वीडियो चाहिए तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि आपको किस नया टॉपिक, मतलब नया वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। हमें कमेंट, हमें आपका कमेंट का इंतजार रहेगा। जल्दी से हमें कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसा लगा, ये भी ज़रूर बताइएगा, क्योंकि जैसे आप लोग फीडबैक देंगे वैसे ही इंप्रूवमेंट होगा। वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और इसे अपने दोस्तों में भी इसे शेयर कीजिए जिससे आपके साथ साथ आपके दोस्तों का भी इसे बेनिफिट मिल सके। और Telegram Channel पर जुड़ने के लिए आपको एक स्कैनर को स्कैन करना पड़ेगा, और हमारे डिस्कशन ग्रुप पर जुड़ने के लिए आपको इस स्कैनर को स्कैन करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना बहुत ख्याल रखिए। Thanks for watching.